अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपसे Butter chicken की इजी रेसिपी शेयर करूंगी। तो इसके लिए कुछ हमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं होगी, बस घर में ही मौजूद स्पाइसेस के साथ हम इसे तैयार करेंगे। ये ऑथेंटिक Butter chicken की रेसिपी नहीं है, मैं ऑथेंटिक Butter chicken की रेसिपी भी ज़रूर आपसे शेयर करूँगी। आ, लेकिन ये Butter chicken जो है ये उसका ही एक वर्जन है, बहुत इजी सा और बहुत ही यमी ये भी तैयार होता है। तो चलिए आइए Easy butter chicken के लिए देख लेते हैं हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने फोर टेबल स्पून के जितना ग्रीक योगर्ट ले लिया है, कोई सा भी योगर्ट ले लीजिए आप। और टू टेबल स्पून के जितना ये मैंने मेल्टेड बटर ले लिया है। इसके अलावा वन एंड हाफ़ टी स्पून के जितना सॉल्ट, वन टेबल स्पून के जितना ऑयल है ये, और वन एंड हाफ़ टी स्पून के जितनी क्रश्ड ग्रीन चिलीज़ हैं, और वन टीस्पून के जितना क्रश्ड वाइट क्यूमिन है, वन फोर्थ टी स्पून के जितनी ब्लैक पेपर पाउडर है, और वन टीस्पून के जितना मैंने ग्रीन कार्डमम का फ़ाइन पाउडर ले लिया है, और ये टू टीस्पून के जितना गार्लिक पेस्ट है, और ये वन टीस्पून के जितनी जिंजर पेस्ट। तो इसके अलावा Butter chicken को रिच क्रीमी सा टेस्ट देने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए होंगे वहाँ उसमें वन कप के जितनी ये टमाटो प्यूरी है, ये तकरीबन दो मीडियम साइज़ के मैंने टमाटोज़ लिए हैं और उन्हें मैंने बग़ैर पानी डाले ब्लेंड कर लिया है। और हाफ़ कप के जितनी क्रीम चाहिए होगी हमें, और ये टू टेबल स्पून के जितना मेल्टेड बटर है, और हाफ़ टी स्पून के जितनी ये रेड चिली पाउडर है। इसके अलावा मैंने तकरीबन 750 ग्राम के जितना चिकन फिलेट ले लिए थे, उन्हें मैंने ये इस तरह से फिंगर लेंथ की जितनी ये स्ट्रिप्स में काट लिए। इस तरह की स्ट्रिप्स में आप काट लीजिए चिकन को, चिकन ब्रेस्ट लेके ये इस तरह से आप काट लीजिए स्ट्रिप्स में। तो ये तकरीबन 750 ग्राम के जितना चिकन है। तो चलिए आइए सबसे पहले हम इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करते हुए एक सॉस तैयार कर लेते हैं। तो सॉस तैयार करते हैं Butter chicken के लिए। इसमें ये वन कप के जितनी टमाटो प्यूरी डाल देते हैं, और इसके अलावा इसमें हम डाल देते हैं हाफ़ कप के जितनी क्रीम, ये चली गई इसमें, क्रीम डाल दी हमने। और ये टू टेबल स्पून के जितना जो मैंने बटर आपको बताया था मेल्टेड, ये डाल देते हैं इसमें। और इसके अलावा इसमें चला जाएगा, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चिलीज़ ऐड कर लीजिए। तो मैं इसमें हाफ़ टी स्पून के जितने ऐड कर रही हूँ, और इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से।
बस ये बना के हम साइड पे रख लेंगे और फिर हम कुकिंग का प्रोसेस शुरू करेंगे। और कुकिंग का प्रोसेस भी शुरू करने से पहले हम अपने चिकन को मैरिनेट कर लेंगे, जो मैंने आपको स्पाइसेस बताए थे। तो चलिए यहाँ पे ये मिक्स हो गई है सॉस के इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे से, तो इसको हम साइड पे रख देते हैं। तो चलिए आइए, एक बड़ा बाउल मैंने यहाँ पे ले लिया है। अब चिकन को हम, चिकन की मैरिनेशन के लिए पेस्ट हम बना लेते हैं योगर्ट के साथ। ये योगर्ट मैंने डाल दिया फोर टेबल स्पून जो मैंने आपको बताया था। उसमें अब हम डालना शुरू करेंगे बाकी के स्पाइसेस। ये ब्लैक पेपर चली गई इसमें, फाइन इलायची पाउडर चला गया, सॉल्ट ऐड कर देते हैं इसमें, और ये क्रश्ड ज़ीरा चला गया इसमें, वाइट क्यूमिन, और चली जाएंगी इसमें ग्रीन चिलीज़, गार्लिक पेस्ट और जिंजर पेस्ट। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इन तमाम स्पाइसेस को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो चिकन मैंने आपको बताया था 750 ग्राम्स, वो आप इसमें मैरिनेट कर लीजिए। तो ये स्पाइसेस को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देख लीजिए आप, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है, इसकी खुशबू जो आ रही है बहुत ही उम्दा खुशबू आ रही है इससे। तो अभी हम इसमें चिकन जो मैंने आपको बताया था स्ट्रिप्स, ये इसमें डाल देते हैं और इसको मैरिनेट करके रख लेते हैं। तकरीबन आप इसको मैरिनेट करके रखिए हाफ एन आवर और then आप इसको कुक करना शुरू कीजिए। तो चिकन चला गया इसमें, इसको अच्छे से आप मैरिनेट कर लीजिए, हाथ से कर लीजिए। तो चलिए यहाँ पे मैंने चिकन को मैरिनेट कर लिया तो उन तमाम स्पाइसेस के साथ जो मैंने आपको बताए थे। तो अभी मैं इसको तकरीबन थर्टी मिनट्स के लिए छोड़ दूँगी मैरिनेट होने के लिए और इसके बाद इसको कुक करना शुरू करेंगे। तो चलिए आइए इसको रखते हैं थर्टी मिनट्स के लिए। तो चलिए चिकन को मैरिनेट किए हुए हाफ एन आवर हो गया है। तो अब हम इन्हें कुक करना शुरू करते हैं। ये टू टेबल स्पून के जितना बटर हम डाल देंगे पैन में और इसके साथ ही ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून के जितना ऑयल और अब हम इसमें ऐड कर देंगे मैरिनेटेड चिकन। तो वो चलिए चिकन ऐड कर लेते हैं इसमें जो हमने मैरिनेट करके रखा है तमाम स्पाइसेस में। इसको अच्छी तरह से बटर में फ्राई कर लेते हैं।
बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है चिकन से, तमाम स्पाइसेस के साथ मैरिनेट होने के बाद। तो अभी हम इसे कुक करना शुरू करेंगे। तो चिकन को फुल हीट पे कुक कर रही हूँ। आपने भी इसको फुल हीट पे कुक करना है अच्छी तरह से, यहाँ तक कि चिकन अपना कलर चेंज कर ले और इसका जो थोड़ा बहुत पानी होगा वो ड्राई हो जाए। तो फिर इसमें हम जो सॉस हमने प्रिपेयर की थी तो वो हम इसमें डालेंगे। तो अभी इसे कुक होने देते हैं। तो चिकन कुक हो रहा है, इसको मैंने अभी भी फुल हीट पे रखा हुआ है, ये देखिए, और इसका तकरीबन थोड़ा थोड़ा कलर भी चेंज हो रहा है। अभी मैं इसे और कुक करूँगी अच्छी तरह से। अभी मैंने चिकन के हीट जो है वो मीडियम कर दी है और मैं इसको कुक करूँगी यहाँ तक कि चिकन 80 परसेंट तक डन हो जाए। तो इस पॉइंट पे आप चिकन में चिलीज़ और सॉल्ट लेवल चेक कर सकते हैं। स्पाइस लेवल आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आपको ज़रूरत हो तो आप इसमें ग्रीन चिलीज़ ऐड कर सकते हैं इस टाइम पे और सॉल्ट ऐड कर सकते हैं। तो इसको कुक कर लीजिए 80 परसेंट के जितना। तो चिकन हमारा हो रहा है, कुक हो रहा है। हीट स्टिल मीडियम पे है। अभी मैं इसको लिड लगा के थोड़ी देर कुक कर लूँगी। तो चलिए इसको लिड लगाते हैं और छोड़ देते हैं कुक होने के लिए। तो चलिए आइए चिकन को देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सक रहे हैं, बटर नज़र आने लगा है हमें कॉर्नर्स पे। तो चिकन ऑलमोस्ट जो है 80 परसेंट के करीब पहुंच चुके हैं, टेंडर हो गया ये 80 परसेंट के करीब और मॉइस्चर भी इतना ज़्यादा अब इसमें नहीं रहा। तो इस पॉइंट पे हम जो सॉस हमने तैयार करके रखी थी वो इसमें डाल देंगे और फिर इसे मज़ीद कुक होने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए आइए सॉस इसमें डाल देते हैं। ये जो सॉस में हम लोगों ने बनाई थी ये डाल देते हैं इसमें। इसमें टमाटो और फ्रेश क्रीम, बटर और थोड़ी सी चिलीज ऐड की थी हमने, तो इसको डाल दिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हीट स्टिल लो पे रखिएगा। बहुत ही फाइन रिच क्रीमी सा टेस्ट आएगा इस सॉस के साथ इसमें। तो अब हम इसको कुक होने देते हैं। थोड़ी हीट आप तेज़ कर दीजिए। जो ही इसमें हल्का सा ये बॉयल होने लगेगी तो हम इसे छोड़ देंगे। थोड़ा सा इसे कवर कर देते हैं।
हाफ़ कप की जितनी क्रीम यूज़ करना नहीं चाहते तो आप हाफ़ कप को डिवाइड कर दीजिए one fourth cup cream and one fourth cup full cream milk से तो उस तरह से भी आप इसको बना सकते हैं। तो अभी जब तक कि इसका बटर ऑयल ऊपर अच्छी तरह से नहीं आ जाता, हम इसको कुक करते रहते हैं और चिकन भी तब तक टेंडर हो जाएगा। तो चलिए आइए देख लेते हैं Butter chicken को। जी तो जैसा कि आप देख सकते हैं, Butter chicken का बटर बिल्कुल टॉप पे आ गया है। तो it means कि हमारा चिकन डन है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। हीट इसकी बंद कर देते हैं। चिकन भी बहुत अच्छा टेंडर हो गया है, ऑयल भी ऊपर आ गया सारा। तो इसमें थोड़ा सा कोरिएंडर डाल देते हैं, फ्रेश कोरिएंडर, और इसको हम सर्विंग डिश में निकाल लेते हैं। बहुत अच्छा ये बन के तैयार होता है और बहुत क्विक भी है। तो चलिए Easy butter chicken बिल्कुल तैयार है। इसको मैंने सर्विंग डिश में निकाल लिया है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा ये बनता है। ग्रेवी भी इसकी बहुत यमी तैयार होती है। Butter chicken बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।